इस प्रस्ताव से विरोधी कैंप में कुछ खलबली मच गई। गणेश ने अपनी टूटी फूटी बंगला में समझाया कि उसके ताऊ जी और ताई जी बहुत ही बड़े धर्मात्मा हैं और किसी के हाथ का छुआ हुआ तो भूल जाइए, परछाई पड़ा हुआ भी भोजन करने को तैयार नहीं। मिस्टर शर्मा, आप तो ब्राह्मण हैं ना? हाँ, गणेश ने कहा। उसने यह नहीं कहा कि उन तीन मूर्तियों में केवल वह अकेला ब्राह्मण था और शेष दो कायस्थ। उसे ठीक झूठ नहीं कहा जा सकता, राजनीतिक सत्य कह सकते हैं। यह सत्य है कि ज्ञात होने के पश्चात बंगाली बाबू अपनी गृहिणी की इच्छा के बावजूद तीनों ब्राह्मणों की हत्या का पाप अपने सिर लेने के लिए तैयार नहीं हुए। गंगा सागर का जल भी उनका यह पाप धोने में समर्थ नहीं होता। अंत में समझौता यह हुआ कि रसोई में एक रेखा खींचकर भारत पाकिस्तान बना लिया जाए, रेत खोद कर दो चूल्हे बना लिए जाएं और दोनों परिवार अपनी अपनी सीमा में रहें। विंध्या बाबू का परिवार चूंकि शरणार्थी परिवार था, इसलिए द्वार के पास से द्वार की तीन चौथाई, बंगाली बाबू के परिवार के लिए राजमार्ग छोड़कर रसोई का एक तिहाई भाग विंध्या बाबू के परिवार के लिए रेखाओं से घेर दिया गया। बाबू ने इतनी कृपा की कि अपने चपरासी से लकड़ी और पानी मंगवा दिया। इसी बीच विंध्या बाबू, बिंद्रा की माँ और गणेश स्नान करने चले गए। जहां तक दृष्टि जाती थी जल ही जल था। उस स्थान से कई कई मील ऊपर तथा सामने जल के ऊपर पखाना तैर रहा था। कई लाख यात्री वहां एकत्रित थे। भाटा के समय मेले के आसपास की बालू सूखी रहती है, लोग वहीं बैठ जाते हैं। जब ज्वार आता है तो पानी सारा पखाना बहा ले जाता है, किंतु वह रहता है किनारे के जल पर ही छाया हुआ। गणेश पानी में एक बार घुसकर निकल आया। विंध्या बाबू और उनकी पत्नी ने उस गंदे खारे घोल में स्नान करके पुण्य लाभ किया। बाद में दो दो बाल्टी पानी से नहा लिए। रसोई में पहले गंगा सागर का घोल विशेष छिड़का गया, फिर अपनी सीमा के अंदर गर्म राख और अंगार छिड़क कर शुद्धि की गई। बिंद्रा की माँ ने दाल पका ली और भात बनाने की तैयारी में जुट गई। जब दाल पक चुकी थी किंतु चावल चूल्हे पर चढ़ाया ही गया था, उसी समय बंगाली महिला ने अपनी रसोई संभालनी आरंभ कर दी थी। इस कार्य के लिए बार बार भीतर बाहर आना जाना पड़ता था और मार्ग लक्ष्मण रेखा को छूता हुआ जाता था। चूंकि बंगाली महिला उस क्षेत्र की महारानी थी, इसलिए रेखा का बंधन उसके ऊपर लागू नहीं था। विंध्या बाबू तटस्थ रहे, औरत जात से क्या बोलते। इधर इंच इंच करके घेरा छोटा होने लगा, उधर बंगाली महिला का राजमार्ग तथा बिंद्रा की माँ का कायस्थी क्रोध प्रशस्त होने लगा। आखिर उनकी सहन शक्ति की सीमा पूरी हो गई और उसका प्रदर्शन बड़े नाटकीय ढंग से हुआ। जैसे ही बंगाली महिला का पैर चौथी रेखा पर पड़ा, बिंद्रा की माँ ने एक हुंकार भरी और अपने नंगे हाथों से चावल की पोतली उठाकर कई गज दूर बाहर फेंक दी।
उनके मुख से सरस्वती की वीणा की लहरी मुखारित होने लगी। यद्यपि उस समय वीणा hindi में बज रही थी, किंतु उर्दू को छोड़कर भारत की सभी भाषाओं का मूल संस्कृत होने के कारण बंगाली महिला को समझने में कठिनाई नहीं हुई। वैसे धर्मभ्रष्ट शब्द उर्दू वाले भी समझ सकते हैं। वह महिला बंगाली थी। वह महिला आशा से अधिक प्रभावित भी हुई। भात की यह नाटकीय फिजूल खर्ची अपने ढंग की अनोखी थी। उसकी ओर से संधि प्रस्ताव बंगाली में ही आया। आपको तो धर्म बहुत आता है। तुमने क्या समझा था? किछु नौए, हम ब्राह्मण हैं। अरे तुम कोई भी हो, हम किसी का छुआ नहीं खाते। छूना तो दूर, एक बच्चा भी रसोई में घुस जाए तो हम भोजन नहीं करते, बिंद्रा की माँ बोली। अब वह बंगाली महिला भी अपनी धर्म की बात बोलने लगी। फिर दोनों महिलाएँ धीरे धीरे बड़े सद्भाव से धर्मांधता की तराजू पर अंधविश्वास के बट्टे रखकर धर्म को तौलने लगी। बीच बीच में vindhya babu भी कोई टिप्पणी कर देते। बंगाली महिला ने बहुत प्रयत्न किया कि वह अपने धर्म की कोई विशेष प्रभावशाली बात कहे, किंतु भात की फेंकी हुई पतीली उसके मस्तिष्क पर कुछ ऐसी छा गई थी कि उसका इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स गया नहीं। उसके बाद एक दिन बड़ी शांति तथा सद्भाव से व्यतीत हुआ। हजारों अन्य यात्रियों की भांति vindhya babu ने अपनी दाढ़ी, मूछ और सिर पर उस्तरा फिरवाया, अर्थात धार्मिक भाषा में भद्दर हुए। इस प्रकार मूंड कर बहुत से यात्री घर लौटे, कुछ जेब भी मुंडवा कर लौटे और कुछ तो लौटे ही नहीं, नावों के साथ गंगा में डूब मरे, अर्थात भगवान को प्यारे हो गए। बिंद्रा की माँ और vindhya babu यात्रा से सकुशल घर लौट आए। बड़ी धूमधाम से मोहल्ले टोले में उनका स्वागत हुआ। सत्यनारायण की कथा हुई, भोज हुआ और vindhya babu को काफी दिनों के लिए समय काटने का मसाला फिर से मिल गया। और इसी तरह vindhya babu की यह कहानी समाप्त हुई। अगर आपको यह कहानी अच्छी लगी तो कमेंट में ज़रूर लिखें और subscribe करना ना भूलें। आगे अन्य और भी कहानियाँ आपको सुनने को मिलेंगी।